हेलो नमस्कार दोस्तों, नाम है मेरा बॉबी और यूट्यूब पे जानकारी देनी मेरी हॉबी। आपके सामने आज रिव्यू करने वाला हूँ Mahindra Thar automatic और ये petrol वेरिएंट है। तो जो लोग वीडियो पे नए हैं वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। जैसे ही मैं वीडियो डालूँ वीडियो आप तक पहुँच जाए और आप उसी टाइम उसको देख लो और लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो यार। तो अब हम और आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हमें आगे महिंद्रा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और ये थार का लोगो, इंटीरियर काफ़ी अच्छा है, चारों तरफ से थार बहुत अच्छी दिखती है। और ये petrol वेरिएंट है फोर बाई फोर और इसकी जो छत है वो खुल जाती है। अभी मैं आपको थोड़ी सी खोल के दिखाऊंगा, बाकी आप अपने घर पे खोल सकते हो या फिर आपके यार दोस्त की थार हो तो उसको भी खोल के चेक कर सकते हो। इसमें दो वेरिएंट आते हैं, एक खुल जाती है और एक खुलती नहीं है। स्पीडोमीटर देख सकते हो आप लोग, काफ़ी अच्छा स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। इसमें हमें साउंड सिस्टम, एसी सिस्टम बहुत बढ़िया है और थार में लगभग चार से पाँच लोग आसानी से बैठ जाते हैं अगर आप ट्रिप पे जा रहे हो। और भाई फोर बाई फोर है तो आप ट्रिप पे जा ही सकते हो। दो गियर देखने को मिल जाते हैं, एक फोर बाई फोर का है और एक नॉर्मल गियर देखने को मिल जाता है। और इसमें हमें ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। आपको महिंद्रा की थार कौन से वेरिएंट में पसंद है हमें नीचे ज़रूर कमेंट करके बताएं और सब्सक्राइब जरूर करें। और यहाँ पे ये पीछे का बूट स्पेस है जो वो आप आसानी से खोल सकते हो और पीछे वाली सीटें फोल्ड कर सकते हो, जिससे आप ज़्यादा सामान लेके जा सकते हो एक जगह से दूसरी जगह अगर आप दो लोग बैठ के जा रहे हो थार में। तो सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी की प्राइस रेंज की। दिखने में तो बहुत बढ़िया है तो प्राइस रेंज भी काफ़ी बढ़िया हुआ। नहीं भाई, प्राइस रेंज काफ़ी सही है, लगभग तेरह लाख से शुरुआत होकर पंद्रह लाख तक एक्स शोरूम प्राइस चली जाती है। यहाँ पे ऑटोमेटिक की ब्रांडिंग और यहाँ पे Mahindra Thar और ये नीचे कल्याण महिंद्रा आगरा शोरूम। ये भाई बहुत बहुत इनका धन्यवाद, ये हमें काफ़ी सपोर्ट करते हैं। अगर आप लोग को महिंद्रा की गाड़ियाँ चाहिए, थार चाहिए तो आप नीचे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग जाके प्रेफर कर सकते हो, ज़रूर से ज़रूर चेकआउट ज़रूर करें। और ये देख सकते हो, ये है लुक, गाड़ी काफ़ी अच्छी है, कन्वर्टेबल भी अच्छी है और जो कन्वर्ट नहीं होती है मतलब एकदम पैक है थार, वो भी अच्छी है। तो आपको कौन सी पसंद है हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर है। मुझे तो भाई दोनों ही पसंद है। कोई भी थार में मतलब थार में तो घूमने का मज़ा ही अलग होता है। देख सकते हो इसमें हमें रेंगलर के टायर देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी हैवी और अठारह इंचज़ के एलॉय हैं। और यहाँ पे हमें ये काफ़ी अच्छा लोगो वगैरह, घोड़ा छपा हुआ है स्टेलियंस और पंद्रह पॉइंट जीरो थार की ब्रांडिंग शीशे पे। अब हम चलेंगे गाड़ी के अंदर की तरफ। तो अंदर बहुत अच्छे अच्छे फीचर मिल जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको बात करूंगा यहाँ पे जो डोर है, मतलब थार की ब्रांडिंग हर जगह की गई है, गाड़ी पे लगभग ज़्यादा से ज़्यादा थार की ब्रांडिंग की गई है, जिससे दिखता भी है कि थार है। और जैसे कोई नया बंदा आएगा तो पहचान लेगा कि भाई ये थार है, क्योंकि इसमें ब्रांडिंग काफ़ी अच्छी की गई है और दिखने में भी अच्छी है। और अगर आपको पीछे वाली सीट पे जाना है, अगर आपको तो एक ही जगह है, मतलब आप आगे वाला डोर खोलो और पीछे वाली सीट को फोल्ड करो और पीछे चले जाओ आसानी से। और लुक काफ़ी हैवी लुक है, मैं आपको एक बार जाके दिखा रहा हूँ। देख सकते हो इसको यहाँ पे मिलेगा हमें, इसको प्लग करना है और सीट अपने आप डाउन हो जाती है, आपको कोई दिक्कत वगैरह नहीं आएगी प्लग इन या आउट करने में। और माइलेज सही है और यहाँ पे आप आसानी से पीछे जा सकते हो और पीछे जाके बैठ सकते हो और अपने हिसाब से ब्लूटूथ कनेक्ट करके गाने वाने बजा सकते हो। और मतलब रास्ते का मज़ा ले सकते हो। Two point two point two C C का लगभग इंजन मिल जाता है, दो हज़ार बाईस सौ सी सी का इंजन मिल जाता है। बी एच पी की बात करते हैं तो डेढ़ सौ बी एच पी की पावर है, ऑटोमेटिक मैनुअल और साउंड सिस्टम काफ़ी अच्छा दे दिया गया है थार में। और एयर बैग भी मिल जाते हैं सेफ्टी के पर्पज़ से। और जैसे आप ये जो रूफ़ है वो आप जो रूफ़ क्या चादर है वो आप आसानी से हटा सकते हो, आपको कोई दिक्कत वगैरह नहीं आएगी और आपकी गाड़ी एकदम खुल जाएगी और आप वादियों का मज़ा भी ले सकते हो उसमें मतलब चलते चलते। और ये काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे हमें दो कप होल्डर देखने को मिल जाते हैं, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जर देखने को मिल जाता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देख सकते हो आप लोग, मैं अभी बैठा हुआ हूँ थार की बैक सीट पे हूँ भाई। और यहाँ पे आपको साइड में पकड़ने की जगह मिल जाती है और जैसे कहीं आप ऑफ रोडिंग कर रहे हो तो आप आसानी से पोल वगैरह पकड़ सकते हो, या फिर यहाँ पे हमें हत्ते वगैरह मिल जाते हैं। कंफर्ट है, गाड़ी काफ़ी अच्छी है, आप लोग इसको प्रेफर कर सकते हो। काफ़ी लोग बोल रहे थे कि भाई मैं बंद वाली थार लूँ या फिर ये जो ओपन वाली लूँ, तो भाई इसमें हमें A X optional four seater convertible top most variant मिल जाता है और कन्वर्टेबल टॉप डीजल में भी मिल जाता है, पेट्रोल में भी मिल जाता है, मतलब कई सारे वेरिएंट है थार में। मैं एक दो नहीं, L X four into four कई सारे वेरिएंट है, आप लोग अपने हिसाब से प्रेफर कर सकते हो। और यहाँ से आप आसानी से इसको खोल सकते हो। मैंने आपको थोड़ा सा ही खोल के दिखाया, आप इसको पूरा भी खोल सकते हो आसानी से, कोई दिक्कत वगैरह नहीं आएगी, बाद में बंद कर सकते हो। मिरर वगैरह आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हो इसमें, ये काफ़ी अच्छी चीज़ दे दी गई है। नई वाली थार की बात कर रहा हूँ मैं। और, और मेन बात करते हैं इसमें मैं मतलब ये देख सकते हो पावर विंडो भी मिल जाती है देखने को, जिसका स्विच बीच में मिल जाता है पावर विंडो का। और यहाँ पे स्टीयरिंग पे हमें सारे के सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी बड़ा म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाता है जो अभी मैंने आपको आगे चालू करके दिखाया था। और यहाँ पे एसी सिस्टम भी काफ़ी अच्छा है Mahindra Thar का। आपको गाड़ी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और shift to the fly four into four इसके जो top most top most feature हैं और लो रेंज में आ जाती है भाई, मतलब low range in the sense सही है यार, चौदह लाख के समथिंग हमें थार मिल जाती है और अठारह इंचज़ के एलॉय मिल जाते हैं। और इंडिकेटर देख ही सकते हो आप लोग, बहुत बढ़िया इंडिकेटर है। और थ्री टाइप की रूफ देखने को मिल जाती है इसमें थार में हमें, एक तो नॉर्मल मिल जाती है, एक कन्वर्टेबल मिल जाती है जो ये खड़ी है। नॉर्मल का वीडियो मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी लेके आऊँगा। और कलर, कई सारे कलर देखने को मिल जाते हैं आपको थार में। आपको कौन सा कलर पसंद है, ग्रीन, ब्लू, ब्लैक, रेड, हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और, और आगे बढ़ते हैं हम गाड़ी की तरफ। तो यहाँ तक आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं भाई। अब हम बात करते हैं थार की पावर की। तो मैक्सिमम पावर ये 130 bhp प्रोड्यूस कर देती है 3750 आरपीएम के साथ। और मैक्सिमम टॉर्क की बात करें 300 न्यूटन मीटर 1600 से लेके 2800 आरपीएम के साथ। और यहाँ पे हमें देखो जो विंड शील्ड है वो काफ़ी बड़ी है। ये पेट्रोल वेरिएंट है, ऑटोमेटिक है। एटी का मतलब होता है ऑटोमेटिक और एमटी का होता है मैनुअल ट्रांसमिशन। तो आप लोग ये बात जान लो जिन लोगों को नहीं पता है, ये तो खैर मजाक था, वैसे हमारे जो व्यूअर हैं उनको सबको सब कुछ पता है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. आपको गाड़ी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। और ये कुछ पिक्स हैं थार की जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हो, मैं डाल दूंगा, आप लोग देख सकते हो। तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।